सो हेलो दोस्तों, welcome to my channel. और आज के वीडियो में हम लोग matrix के बारे में बात करेंगे। Matrix का ये क्वेश्चन है, find the cofactor of matrix. Cofactor निकालना है, यहाँ पर co factor निकालना है मैट्रिसेस का, और ये आपको टू बाय टू matrix दी हुई है। ठीक है, co factor निकालने के लिए सबसे पहले कुछ matrix के बारे में आपको जान, जानना ज़रूरी है। ये जो हॉरिजॉन्टल होती है आड़ी, इसको रो बोलते हैं। तो minus one two, minus one और टू, ये पहली रो है। क्या बोलेंगे? पहली रो। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहला पहला, मतलब ये पहली रो है। और माइनस थ्री फोर ये दूसरी रो है। ये क्या है? दूसरी रो है। तो जो आड़ी होती है वो रो होता है, और जो खड़ा होता है वो कॉलम होता है। माइनस वन और माइनस थ्री ये पहला कॉलम है, यहाँ दोनों जगह लिख लेता हूँ। और टू फोर ये दूसरा कॉलम है। ठीक है, इतना समझ में आया? या ये पहली रो, दूसरी रो, और ये खड़ा पहला कॉलम, दूसरा कॉलम। ठीक है, अब हम लोग पहले, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा ए वन वन क्या है। A one one, A one one मतलब एलिमेंट्स, नंबर ऑफ एलिमेंट्स है। जैसे यहाँ पर पहला रो और ये पहला कॉलम, रो को पहले देखते हैं। ये जो पहला है ये रो का है और ये कॉलम का है। तो पहला रो पहला कॉलम में कौन सा एलिमेंट आ रहा है? माइनस वन। ठीक है, फिर उसके बाद ए वन टू, पहला रो दूसरा कॉलम, पहले रो देखते तो पहला रो दूसरा कॉलम टू आ रहा है। ठीक है, उसके बाद ए टू वन दूसरा रो पहला कॉलम, रो पहले देखते हैं तो माइनस थ्री आ रहा है। और ए टू टू दूसरा रो दूसरा कॉलम क्या आ रहा है? फोर आ रहा है। तो ये आपके matrix के एलिमेंट्स है। ठीक है, हमको निकालना है cofactors. cofactors निकालने से पहले आपको निकालना पड़ेगा माइनर। आपको क्या निकालना पड़ेगा? minors. माइनस कैसे निकालते हैं? एम वन वन, अभी इसका माइनस कैसे निकालेंगे? M one one, M one one अगर आपको निकालना है फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का, तो पहला रो को हाइड कर दो और पहले कॉलम को भी हाइड कर दो। क्या बच रहा है आपके पास? सिर्फ फोर बच रहा है। पहला रो पहला कॉलम हाइड कर देंगे तो आपके पास फोर बचेंगे, ये एम वन वन आएगा। ठीक है, अब मैं निकालूंगा M one two. One two में आएगा फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, पहला रो रहता फिर सेकंड कॉलम रहेगा। तो फर्स्ट रो, फर्स्ट रो को हाइड कर दिया, सेकंड कॉलम में हाइड कर दिया, क्या बच रहा? माइनस थ्री, माइनस थ्री, ये आपका एम वन टू है। उसके बाद M two one, two one, first row के दोनों एलिमेंट हो गए, अब सेकंड रो के दोनों element, two one second row first element. तो सेकंड रो को हाइड करो और फर्स्ट कॉलम को हाइड करो तो आपके पास बच रहा है टू। ठीक है, एम टू टू मतलब सेकंड रो और सेकंड कॉलम दोनों हाइड करो। सेकंड रो ये है, सेकंड कॉलम ये है, तो सेकंड रो और सेकंड कॉलम हाइड करो, माइनस वन बच रहा है तो आप लिख दो माइनस वन। ये चारों आपको minors आ गए। अब निकालना है co factor. co factor का एक फॉर्मूला है। co factor क्या क्या है? एक फॉर्मूला है। तो co factor कैसे निकालते हैं? अगर आपको ए वन वन, ए से हम लोग डिनोट करेंगे co factor, या सी से भी करते हैं, यहाँ पर ए से कर रहा हूँ मैं। तो फॉर्मूला कैसा है? यहाँ पर माइनस वन रेस टू, यहाँ पर आएगा रो प्लस कॉलम, क्या आएगा? रो प्लस कॉलम। तो हमारा पहला वन वन है तो row plus column multiply by M one one, one one की बात चल रही है इसलिए वन। ये देखो यहाँ से देखो ए वन वन निकालें तो वन प्लस वन यहाँ लिखेंगे और एम वन वन। अभी देखो minus one, one plus one कितना होता है? Two multiply M one one, M one one कितना है आपका? फोर।
फोर, ठीक है। ये मल्टीप्लाई, इसको ऐसा भी लिख सकते हो। माइनस वन का स्क्वायर क्या आएगा, माइनस वन के ऊपर अगर इवन पावर है तो आंसर वन आएगा और ऑड पावर है तो आंसर माइनस वन आएगा। तो वन मल्टीप्लाई बाय फोर आपका क्या आंसर आएगा, फोर, मतलब ए वन वन क्या आया, फोर, ठीक है। अब मैं बनाऊँ, अब मैं निकालूंगा ए वन टू, तो आपको क्या करना है, माइनस वन रेस टू, ये दोनों को प्लस कर दो, one plus two multiply by M one two, ठीक है। माइनस वन के ऊपर वन प्लस टू कितना आ रहा, थ्री, जो कि ऑड है, इसलिए इसका आंसर आएगा minus one, minus one raise to three का आंसर आएगा minus one. M one two क्या है आपके पास, माइनस थ्री, तो यहाँ आएगा minus one multiply by minus three, three one सा क्या होता है, थ्री होता है, माइनस माइनस प्लस, तो ए वन टू आपका थ्री आ रहा है, ए वन वन आपका फोर आ रहा है, ठीक है। अब निकालेंगे A two one, A two one, यहाँ लिखो माइनस वन और ये two plus one, two plus one multiply by M, ये टू वन है तो यहाँ भी टू वन आएगा, ठीक है। अब ये minus one, two plus one कितना होता है, थ्री, तो ये भी आंसर आएगा minus one raise to three is equal to minus one multiply by M two one कितना है, टू, तो आपका आंसर है minus one multiply by two, आपका आंसर आएगा माइनस टू, टू वन ज़ा टू और माइनस की साइन, ठीक है। ए टू टू निकालना है आपको यहाँ पर, तो minus one two plus two multiply by M two two, minus one के ऊपर टू प्लस टू आ रहा है तो minus one raise to four हो जाएगा, और एम टू टू कितना है आपका, माइनस वन, माइनस वन के ऊपर इवन पावर है इसलिए आंसर आएगा वन मल्टीप्लाई माइनस वन, तो one multiply by minus one आपका आना माइनस वन। तो आपके co factor देखो कौन कौन से है, एक है आपका फोर, थ्री, माइनस टू और माइनस वन, तो ये cofactors यहाँ पर निकल गए।